omshanti. 20 दिसंबर की ईश्वर में आपका स्वागत है। कर्म भोग मतलब कि शरीर की व्याधियाँ, शरीर की प्रॉब्लम्स सबको आती हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि उसको आप कर्म योग में परिवर्तन करो और सेवा में बिजी रहो। चाहे आप मनसा से सेवा कर रहे हो, चाहे आप हिल डुल कर कर सकते हो तो हिल डुल कर करो, नहीं तो मन से सबको दुआएँ, शुभकामनाएँ सारे विश्व की आत्मा को दो, सारी कंट्रीज़ को दो। जो परिस्थितियाँ आ रही हैं, कहीं बाढ़ आ रही है, वहाँ के लोगों को आप दुआएँ दो, वहाँ के लोगों को आप सुख शांति दो। तो कर्म भोग को कर्म योग में परिवर्तन कर सेवा के निमित्त बनने वाले भाग्यवान भवा। तन का हिसाब किताब कभी प्राप्ति व पुरुषार्थ के मार्ग में विघ्न अनुभव ना हो कि मेरा तन खराब है, मैं कुछ कर नहीं सकता, कर नहीं सकती, चल नहीं सकता, चल नहीं सकती, बोल नहीं सकता, बोल नहीं सकती, ये ना हो। तो तो तन का हिसाब किताब कभी प्राप्ति व पुरुषार्थ के मार्ग में विघ्न अनुभव ना हो। प्राप्ति मतलब परमात्मा को याद करना भूल गए, तन की प्रॉब्लम है तो भगवान याद नहीं आता, ये ना हो, या हम सेवा नहीं कर पाते। तन कभी भी सेवा से वंचित होने नहीं दे। मन से सेवा कर सकते हो, मन के श्रेष्ठ संकल्प, दुआएँ दे सकते हो लोगों को बैठे बैठे। भाग्यवान आत्मा कर्म भोग के समय भी किसी ना किसी प्रकार से सेवा के निमित्त बन जाती है। अगर आप तन से नहीं कर सकते हो, आप मन से, धन से सेवा करो, है ना। मन से अच्छे शुभ संकल्प करो, चाहे कोई दुश्मन बनने की कोशिश करे उसको भी आप दुआएँ दो, तो आपका मन स्टेबल रहेगा, आपको सोल्यूशंस मिलेंगे। फिर परमात्मा कहते हैं कर्म भोग चाहे छोटा हो या बड़ा, उसकी कहानी का विस्तार नहीं करो, है ना। लोगों को मत बताओ हाय मेरे को ये प्रॉब्लम है, हाय मुझे ये हो गया, हाय मुझे डायबिटीज़ हो गया, हाय मुझे कैंसर हो गया, हाय मुझे ये हो गया, हाय मुझे सर दर्द हो रहा है, मेरा ये है। नहीं, औरों को फैलाने नहीं है अपने शरीर की बातें, तो वो और बढ़ता है। उसे वर्णन करना माना समय और शक्ति व्यर्थ गंवाना, हाय हाय करना। समय भी गंवा रहे हो आप और अपनी शक्ति भी गंवा रहे हो आप, नेगेटिव की तरफ आपका फोकस जा रहा है। योगी जीवन माना कर्म भोग को कर्म योग में परिवर्तन कर देना, यही है भाग्यवान की निशानी। मतलब परमात्मा की याद में रहना, सेवाओं के बारे में सोचना, कैसे मैं दुआएँ दूं, कैसे मैं धन से सेवा करूं, यह है कर्म भोग से टेंशन हटाना और कर्म योग की तरफ चले जाना। परमात्मा कहते हैं संकल्प करना भी एक कर्म है, सिर्फ हाथ पैर चलाना ही कर्म नहीं है, संकल्प भी कर्म है। कैसे संकल्प करते हो वो भी आपके कर्म में काउंट होते हैं। omshanti.